स्वागत है आपका Divya Himachal TV में। शाम के छह बज चुके हैं। मैं हूं दीक्षा शर्मा और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से मुख्यमंत्री सुक्खू ने नौकरियों को लेकर आज बड़ा ऐलान किया है, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते भी होंगे शीतकालीन सेशन धर्मशाला में चल रहा है। इस बीच आज बेरोजगारी को लेकर मसला काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ था, क्योंकि विपक्ष की ओर से बार बार ये मुद्दा उठाने का प्रयास किया गया। तो इस पर वर्तमान सरकार ने पूरा ब्यौरा दिया है कि आखिरकार कितनी नौकरियां होने वाली है, कितनी हो चुकी है या फिर कितनी भर्तियों में अभी प्रोसेस शुरू हो चुका है। फंसी भर्तियों को लेकर भी आज मुख्यमंत्री की ओर से बड़ी बात कह दी गई है। बिल्कुल जानकारी हम आप तक पहुंचाने वाले हैं। साथ ही साथ जो नया कोरोना का वेरिएंट सामने आया है इस पर भी आपको अपडेट देंगे, क्योंकि Himachal प्रदेश के ऊना में एडवाइजरी जारी हो गई है। हालांकि अभी यहां पर किस तरह की स्थिति है, कितना ज़्यादा खतरनाक ये नया वेरिएंट बताया जा रहा है, इस पर भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। और आज शीतकालीन सत्र के दौरान, क्योंकि देखिए चौथा दिन था और यहाँ विपक्ष की ओर से दो बार वॉकआउट किया गया है, किन मसलों को लेकर ये भी अपडेट हम आपको देने वाले हैं। आउटसोर्स भर्तियों का जिक्र भी क्योंकि आज हुआ है और कांगड़ा एयरपोर्ट के विस्तारीकरण पर भी आज सवाल का जवाब मुख्यमंत्री की ओर से दिया गया है। और साथ ही साथ यहाँ और भी कई ऐसे मसले रहे हैं जो कि आम लोगों से संबंधित हैं। तो एक तरह से हम कहना चाहेंगे अहम खबरें आज शीतकालीन सेशन के बाद निकलकर सामने आई हैं। तो वो शुरुआत हम लेकिन मौसम से करना चाहेंगे, क्योंकि अधिकांश क्षेत्रों में आज मौसम खराब बना हुआ था। ये इसलिए क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव हो गई है और आज और कल के लिए बारिश बर्फबारी के आसार भी जताए गए हैं। बिल्कुल यहाँ 22 और 23 दिसंबर को बारिश और बर्फबारी हो सकती है। ऊपरी क्षेत्रों में बर्फबारी को लेकर आसार जताए गए हैं। निचले इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। हालांकि इस बीच तापमान तापमान में पूरी तरह से गिरावट आ चुकी है और शून्य या फिर माइनस में ही अधिकांश क्षेत्रों में यहाँ तापमान दर्ज किया जा रहा है। तो देखा जा सकता है टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा डाउन आ गया है और एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है और अन्य जिलों में भी तेज़ या हल्की बारिश यहाँ पर ज़रूर हो सकती है। इस तरह के आसार मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से जताए गए हैं। एक और बड़ा फैसला हुआ है, हालांकि ये शक्तिपीठों से जुड़ी जानकारी हमने आपको पहले भी दी थी, लेकिन शुभारंभ आज CM सुक्खू की ओर से एक और नई योजना का कर दिया गया है। ये एक तरह से ऑनलाइन पूजा प्रणाली रहेगी, इसका नाम दिव्य पूजा प्रणाली बताया जा रहा है। इसके माध्यम से घर बैठे ही भक्त दर्शन कर पाएंगे शक्तिपीठों में जो देवी देवता बसते हैं उनके, और साथ ही ऑनलाइन ढंग से अपनी पूजा अर्चना भी कर सकते हैं। ये कैसे संभव है ये आपको बारीकी से बताते हैं। दरअसल वेबसाइट के जरिए जो भक्त हैं वो पहुंच सकते हैं दर्शन करने के लिए इन शक्तिपीठों में। वो ऑनलाइन तौर पर दर्शन भी कर पाएंगे, पूजा अर्चना भी वर्चुअल माध्यम से उनकी हो पाएगी। इसके लिए उन्हें वेबसाइट से पर्ची कटवानी होगी। हालांकि अगर कोई भक्त दान करना चाह रहा है ऑनलाइन मोड पर ही, तो ये भी बिल्कुल संभव हो पाएगा। यहाँ जो रसीद दी जाएगी वो ऑनलाइन होगी मंदिर प्रशासन की ओर से।
अभी तीन शक्तिपीठों को लेकर देखिए बड़ा डिसीजन लिया गया है। इसमें एक ब्रजेश्वरी मंदिर है, माता चामुंडा मंदिर है और माता ज्वालामुखी मंदिर है। तो यहाँ इन मंदिरों की अगर आप वेबसाइट चेक करेंगे तो आपको ये मौका मिल पाएगा, आप दर्शन भी ऑनलाइन कर सकते हैं और पूजा अर्चना भी ऑनलाइन कर पाएंगे। और साथ ही साथ मंदिर के लिए अगर कोई दान करना चाह रहे हैं तो वो भी आप ऑनलाइन रूप से कर सकते हैं। ऑनलाइन रसीद आपको उसकी मिलने वाली है। अब कांग्रेस पर आना चाहेंगे क्योंकि कांग्रेस सड़कों पर आज उतरी थी। दरअसल जो सांसदों का निलंबन किया गया है इसी बात का विरोध क्योंकि लगातार कांग्रेस की ओर से किया जा रहा है। ये लोकतंत्र की अध्या लोकतंत्र की हत्या है, लोकतंत्र का काला अध्याय है, इस तरह के आरोप लगातार कांग्रेसियों की ओर से लगाए जा रहे हैं। यही नहीं, Himachal प्रदेश के विभिन्न जिलों में आज कांग्रेसियों की ओर से ये प्रदर्शन किया गया है। शिमला की बात करें तो लोअर बाजार के शेरे पंजाब में ये सभी कांग्रेस कार्यकर्ता पहुंच गए थे। जो महिला कांग्रेस अध्यक्ष हैं जैनब चंदेल, उनके नेतृत्व में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया और ये आरोप इनकी ओर से केंद्र सरकार पर लगाया जा रहा है कि जो विपक्षी दल के सांसद हैं उन्हें कहने का मौका नहीं दिया जा रहा है संसद में, उनकी आवाज़ को दबाने का प्रयास किया जा रहा है, उनके सवालों के जवाब केंद्र सरकार को ना देना पड़े इसीलिए निलंबित उन्हें कर दिया गया है, जो कि बिल्कुल अन्याय उनके साथ हुआ है क्योंकि ये चुने हुए नुमाइंदे हैं जो कि संसद में पहुंचे हैं। अगर इन्हें निलंबित किया जाता है, इन्हें बोलने का मौका नहीं दिया जाएगा तो कांग्रेस इस पर चुप नहीं बैठेगी और लगातार इनकी ओर से जगह-जगह फिर प्रदर्शन किए जाएंगे। अब हम शीतकालीन सत्र पर आना चाहेंगे। शुरुआत से लेकर बिल्कुल पूरे दिन की घटना आपको बताएंगे, क्या कुछ आज शीतकालीन सेशन के दौरान हुआ, क्योंकि चौथा दिन था। और देखिए आज फिर भाजपा नए अंदाज में नजर आई। पिछले तीन दिनों की बात करें तो सबसे पहले यहाँ कांग्रेस की गारंटियों के पोस्टर पहनकर ये भाजपा विधायक नजर आए थे विधानसभा परिसर में। फिर दूसरे दिन ये गोबर की टोकरियां लेकर विधानसभा परिसर में पहुंच गए, जहां इन्होंने ये सवाल किया। एक तरह से वो सांकेतिक धरना था और सवाल ये कर रहे थे कि आखिरकार गोबर खरीद प्रक्रिया कब शुरू होगी। फिर तीसरे दिन ये दूध की बाल्टियां लेकर पहुंच गए थे विधानसभा परिसर में और प्रदर्शन इनकी ओर से किया गया। सवाल ये कर रहे थे कि अस्सी रुपए और सौ रुपए प्रति लीटर दूध कब खरीदा जाएगा। आज चौथा दिन था, आज ये फिर एप्रन पहनकर पहुंच गए और ये बेरोजगारी मसले पर इन्होंने अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। प्रदर्शन इन्होंने बेरोजगारी मुद्दे को लेकर किया है और साथ ही साथ कुछ एक डिग्रीज भी इनके हाथों में थी, जिन डिग्रियों को इन्होंने विधानसभा परिसर के बाहर फाड़ा और जलाया भी। हालांकि इस बीच भी इनकी ओर से यही सवाल किया गया है कि आखिरकार रोजगार की गारंटी कब पूरी होगी, जो भर्तियां फंसी हैं उनका रिजल्ट कब तक निकाला जाएगा, कब तक यहां युवाओं को इसी तरह से इंतजार करना होगा। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से दो से तीन बड़ी स्टेटमेंट्स दी गई हैं। उनका ये कहना था कि एक समय वो था कि कम से कम Himachal प्रदेश में भर्तियां तो हो रही थी, लेकिन अब तो नई भर्तियां भी नहीं हो रही हैं और जो पूर्व जयराम सरकार में हुई भी थी वो पूरी तरह से फंस कर रह गई है, उसमें कोई रिजल्ट घोषित नहीं किया जा रहा है। कब तक ये सिलसिला इसी तरह से जारी रहेगा, इस पर वर्तमान सरकार जवाब दे। इन्होंने तो कहा था कि सरकारी नौकरियां भी देंगे और प्राइवेट क्षेत्र में भी रोजगार दिया जाएगा, लेकिन यहाँ तो युवा केवल इंतजार में ही नजर आ रहे हैं।
लेकिन इतने में देखिए ये घटना खत्म नहीं हुई। अभी भाजपाइयों की ओर से प्रदर्शन किया ही जा रहा था, इनकी ओर से नारे लगाए जा रहे थे कि उसी बीच वहां पर कांग्रेस के भी कुछ विधायक पहुंच गए। इन्होंने भी हाथ में पोस्टर लिए हुए थे और फिर 15 लाख की डिमांड रखनी कांग्रेस विधायकों ने शुरू कर दी। दरअसल एक और क्योंकि भाजपा विधायक ये सवाल कर रहे थे और नारे लगा रहे थे कि आखिरकार रोजगार गारंटी का क्या हुआ, और दूसरी ओर कांग्रेस विधायकों ने ये नारे लगाना शुरू कर दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 लाख देने वाले थे तो 15 लाख का क्या हुआ। एक ओर रोजगार मांगा जा रहा था, दूसरी ओर 15 लाख रुपए मांगे जा रहे थे। आज कुछ इस तरह का हंगामा बरपा। सुबह ही ये सेशन शुरू होने से पहले का घटनाक्रम जो रहा है उसकी जानकारी हम आपके लिए लेकर आए थे। लेकिन बात यहाँ थमी नहीं बेरोजगारी मुद्दे पर। देखिए ठीक 11 बजे जब सेशन शुरू हुआ तो उस वक्त भी यही बात यहाँ नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से कही गई और नियम सतासठ के तहत इन्होंने चर्चा भी मांगी। लेकिन विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने इनकार कर दिया नियम सतासठ के तहत चर्चा देने से। वो इसलिए क्योंकि यहाँ विधानसभा अध्यक्ष का ये कहना था कि जो भाजपा विधायक डॉक्टर जनकराज है उन्होंने नियम 130 के अंतर्गत भी ये प्रस्ताव रखा है। तो ऐसे में एक ही मसला नहीं है चर्चा करने के लिए, और भी बहुत सारे मुद्दे बच रहे हैं, उस पर भी चर्चा होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद विपक्ष और पक्ष के बीच नोकझोंक होती रही, 20 मिनट तक कम से कम बहस होती रही और फिर नारे लगाते हुए विपक्ष ने वॉकआउट कर दिया। यानी कि देखा जा सकता है प्रश्नकाल शुरू होने से पहले ही यहाँ विपक्ष ने वॉकआउट कर दिया और बात इनकी ओर से यही रखी गई थी कि नियम सतासठ के तहत इन्हें चर्चा दी जाए बेरोजगारी मुद्दे पर। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने जैसा कि हमने कहा यही कहा कि एक साल का समय हो चुका है, आखिरकार वर्तमान सरकार ये तो बताए कितनी भर्तियां हो पाई हैं, रिजल्ट कब तक घोषित हो पाएगा और कब तक जांच पूरी हो पाएगी। विभिन्न पोस्ट कोड्स के अभ्यर्थी परेशान चल रहे हैं, उनके बारे में कोई सोच विचार नहीं हो रहा है और ऐसे में रोजगार देने की बात हुई थी, लेकिन अब इस पर वर्तमान सरकार चुप्पी साध कर क्यों बैठी है। ये कुल मिलाकर नेता प्रतिपक्ष ने अपनी ओर से बात कह दी। अब दूसरी बड़ी बात करना चाहेंगे, फंसी भर्तियों को लेकर आखिरकार मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से क्या कुछ कहा गया है। तो देखिए इन्होंने बड़ी बात ये कही कि पहली बात तो विपक्ष का जो व्यवहार है वो निंदनीय है। ये केवल वॉकआउट के लिए इस सेशन में आए हैं, ये किसी भी मुद्दे पर चर्चा करने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं, केवल वॉकआउट करना जान जानते हैं और केवल वॉकआउट कर रहे हैं। दूसरी बड़ी बात इनकी ओर से ये कही गई कि अगर नौकरियों को लेकर ये सवाल पूछ रहे हैं तो जयराम सरकार में पूरे पाँच सालों में तीस हजार के करीब ही पद भरे गए थे, लेकिन यहाँ वर्तमान सरकार ने एक साल के अंतर्गत ही बीस हजार के करीब पद भरने का फैसला ले लिया है। इसमें से कुछ भर्तियां शुरू हो गई हैं, कुछ अभी की जाएंगी। ब्यौरा यहाँ पर कुछ इस तरह से रखा गया है सीएम सुक्खू की ओर से कि नौ पटवारी की भर्तियाँ होने वाली है। दो दो हज़ार इकसठ के करीब वन मित्र की भर्ती प्रोसेस यहाँ शुरू हो गया है। चौदह सौ स्टाफ नर्सिस के पद भरे जा रहे हैं। पुलिस विभाग में भी बारह सौ भर्तियाँ हो रही हैं। इसके लिए कमेटी का गठन भी शुरू हो चुका है, यानी कि कमेटी का गठन किया जाएगा। ये पुलिस विभाग की ओर से ही कमेटी तैयार होगी और यही पूरी प्रक्रिया फिर इस भर्ती को लेकर पूरी करने वाले हैं। आईपीएच में पैंतालीस सौ भर्तियां सरकार करने जा रही है। इसी तरह से अन्य भी महकमे हैं जहां पर पद भरने का डिसीजन ले लिया गया है और कुल बीस हजार के करीब पदों पर एक ही साल में वर्तमान सरकार भर्तियां करने जा रही है। दूसरी बड़ी बात उन्होंने नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर पर यह कही कि आज इन्होंने जो प्रदर्शन किया उसमें फेक डिग्रियां जलाई हैं, जाली डिग्रियां इन्होंने जलाई, जिस जिससे ये दर्शाते हैं कि इनका पुराना नाता फेक डिग्रीज के साथ रहा है। ये पूर्व जयराम सरकार में जाली डिग्रियां बेची गई, खरीदी गई और आज जाली डिग्री के साथ ये प्रदर्शन करते हुए नजर आए हैं। केवल फेक डिग्रीज नहीं बल्कि यहाँ तो भर्ती परीक्षाओं के पेपर भी खरीदे गए और बेचे गए लाखों के हिसाब से। इसीलिए तो कर्मचारी चयन आयोग को भंग करना पड़ा और भंग इसलिए करना पड़ा ताकि पारदर्शिता लाई जा सके, युवाओं के साथ अन्याय ना हो, जो मेहनत से युवा पास करने के लिए परीक्षा आते हैं उनके साथ अन्याय ना हो, इसलिए यहाँ राज्य चयन आयोग अब खड़ा किया गया है। नए रूप और नए तस्वीर के साथ ये आयोग नजर आएगा, नए सिरे से इसमें भर्तियां होंगी, जल्दी भर्ती प्रोसेस शुरू होने वाला है और नया रास्ता निकाला गया है भर्तियां करने के लिए ताकि पारदर्शिता इन युवाओं के लिए लाई जा सके जो कि पेपर लीक होने से काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहे थे। तो वर्तमान सरकार अब नई भर्तियां भी करेगी और पारदर्शिता के साथ करेगी। इससे पहले बैच वाइज आधार पर भर्तियों का प्रोसेस शुरू हो चुका है और अस्थायी तौर पर यानी कि रेगुलर तौर पर जो भर्तियां नहीं होंगी उस पर भी प्रोसेस शुरू हो गया है, जिसमें उन्होंने मल्टी टास्क वर्कर भर्ती की जानकारी दी, वन मित्र भर्ती की अपडेट दी और भी तमाम भर्तियों का उन्होंने उल्लेख किया है। और तो फिलहाल अब देखा जा सकता है कि यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है। एक और, क्योंकि नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से ये सवाल किया जा रहा है कि आखिरकार कब तक रिजल्ट घोषित होगा, डेडलाइन क्या है और ऐसे में कब तक नौकरियां युवाओं को दे दी जाएंगी जिनका रिजल्ट एक या डेढ़ साल से यहाँ पर फंसा हुआ है। तो इस पर तो मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से कोई स्पष्टीकरण दिया नहीं गया। उन्होंने ये ज़रूर कहा कि राज्य चयन आयोग अब यहाँ खड़ा कर दिया गया है, उसके बाद नए सिरे से भर्तियां होंगी और नया प्रोसेस यहाँ पर अपनाया जाएगा। लेकिन सवाल यहाँ पर मुख्यमंत्री सुक्खू ने ज़रूर विपक्ष से उठाया है, जिसमें उनका ये कहना था कि पूर्व जयराम सरकार में जब पेपर बेचे गए, खरीदे गए, उस वक्त जयराम सरकार कहाँ सोई थी। पूर्व सरकार के नाक के नीचे ये इतनी बड़ी धांधलियाँ होती रही, भ्रष्टाचार के मामले होते रहे, लेकिन भनक तक वर्तमान उस, उस वक्त पूर्व सरकार को इसकी नहीं लगी, ये कैसे संभव हो सकता है। तो एक दूसरे से ये सवाल कर रहे हैं, अपने अपने सवालों में दोनों पक्ष एक दूसरे को घेरने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन तमाशा यहाँ पर बेरोजगार युवाओं का बनकर रह गया है, क्योंकि इन्हें लेकर कोई भी क्लैरिटी नहीं हो पा रही है। अब ये ज़रूर कहा जा रहा है कि जल्दी ही जांच पूरी हो जाएगी और रिजल्ट घोषित होगा, लेकिन एक डेडलाइन इसके लिए क्यों नहीं दी जा रही है?
एक समय अगर निर्धारित कर दिया जाएगा तो फिर ज़्यादा बेहतर होगा। और यही युवा भी कह रहे हैं कि आखिरकार एक महीने, दो महीने या तीन महीने कितना समय लगेगा। रोज़ाना वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कब उनके पोस्ट कोड का रिजल्ट घोषित होगा। और अभी यहाँ बात कुछ इस तरह से पहुंची है कि देखिए, अगर हम फॉरेंसिक साइंस लैब रिपोर्ट की बात करें तो उन्होंने भी टारगेट 31 दिसंबर तक का रखा है कि तीन डॉक्यूमेंट्स बच गए हैं, इन पर भी जल्दी ही जांच पूरी कर ये रिपोर्ट आगे विजिलेंस को सबमिट कर दी जाएगी। फिर विजिलेंस अपना काम पूरा करेगा, फिर कहीं जाकर रिजल्ट घोषित होगा, फिर नियुक्तियां कब तक मिल पाएंगी। इन युवाओं की उम्र अभी तक बढ़ती जा रही है, ऐसे में घर परिवार से भी ये काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, तो इन्हें लेकर कोई यहाँ चर्चा नहीं हो रही है। बात सिर्फ इतनी हो रही है कि पूर्व जयराम सरकार में फर्जी डिग्रियाँ भी बेची गई, क्वेश्चन पेपर्स भी बेचे गए, लाखों कमाए गए, कई तरह की धांधलियां हुई और पूर्व जयराम सरकार ने कुछ नहीं किया। दूसरी ओर विपक्ष ये सवाल कर रहा है कि आखिरकार रिजल्ट कब घोषित होगा या कितने लोगों को रोजगार दे दिया गया है। इस वक्त पोस्ट कोड्स को लेकर ये क्लैरिटी कोई भी नहीं देना चाह रहा है सरकार की ओर से भी कि आखिरकार इसमें एक निर्धारित समय क्या रहेगा, एक डेट लाइन इसके लिए अभी तक देखिए यहाँ पर सरकार की ओर से तय नहीं की गई है। तो ये काफ़ी ज़्यादा दुखद हम कहना चाहेंगे, क्योंकि शीतकालीन सेशन के दौरान ये युवा भी रोज़ाना पहुंच रहे हैं गेट के पास कि मुख्यमंत्री से ये मुलाकात कर सके, अन्य मंत्रियों से इनकी मुलाकात हो सके और स्पष्ट रूप से इन्हें ये जानकारी मिल सके कि आखिरकार सच में और कितना ज़्यादा समय लगने वाला है, क्योंकि करीब यहाँ एक से डेढ़ साल बीत गया है। आउटसोर्स पर भी देखिए आज मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से बड़ा जवाब दिया गया है। हालांकि मसला यहां विपक्ष ने ही उठाया था। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने यह कहा कि नौकरियां देने की बात हुई थी, लेकिन नौकरियां यहां छीन ली गई हैं। दस हजार के करीब आउटसोर्स कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है और दस लाख के करीब अभी युवा बेरोजगार बैठे हैं। ऐसे में सीएम सुक्खू ने स्पष्ट तौर से ये कहा कि पूरी तरह से व्यवस्था कर दी गई है नौकरियां देने की। रही बात आउटसोर्स की, तो बैकडोर एंट्रीज कुछ एक हुई थी और इसके खिलाफ है कांग्रेस सरकार, इसीलिए कुछ एक फैसले लेने पड़े हैं। यहाँ मंत्री हर्षवर्धन चौहान की ओर से भी एक बात कही गई कि पूर्व जयराम सरकार में नौकरियों को लेकर भ्रष्टाचार हुआ है, अपने चहेतों को इन्होंने आउटसोर्स के पदों पर बिठा दिया था, बैकडोर एंट्रीज उन्हें दी, इससे बाकी के आम लोग काफ़ी परेशान थे, इसलिए ये फैसला यहाँ पर लिया गया है। क्योंकि देखिए जिन आउटसोर्स कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखाया गया है, क्या वापस से इनकी नौकरियां बहाल होंगी, इस पर सरकार अभी तक कोई जवाब नहीं दे रही थी। और आज जब नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने ये सवाल किया तो इस पर मंत्री हर्षवर्धन चौहान और सीएम सुक्खू की ओर से भी ये कह दिया गया है कि अब जो यहाँ सरकार भर्तियां करेगी वो भर्ती नियमों के तहत ही होंगी, बैकडोर एंट्रीज नहीं होंगी, इसके खिलाफ है वर्तमान सरकार। और अस्थायी तौर पर जितनी भी भर्तियां हो रही हैं अलग से उसके लिए कमेटियों का गठन किया गया है, भर्ती नियम तैयार किए गए हैं, तो भर्ती नियमों के तहत ही अब ये सभी पोस्ट भरी जाएंगी जहां जहां पर आवश्यकता होगी।
हालाँकि एक बात यहाँ मुख्यमंत्री सुक्खू ने और कही कि जब सरकार जवाब देने की कोशिश करती है तो विपक्ष के नेता उसे सुनते नहीं हैं और वॉकआउट कर देते हैं। आज दो बार क्योंकि विपक्ष की ओर से वॉकआउट हुआ है, पहले बेरोजगारी वाले मसले पर इन्होंने वॉकआउट कर दिया था और दूसरी बार जब आउटसोर्स को लेकर यहाँ जवाब दिया जा रहा था और विशेष तौर से मुख्यमंत्री सुक्खू ने यह कहा कि रोजाना ये नए नए हथकंडे अपना रहे हैं लोगों तक झूठ फैलाने के लिए। जहाँ पहले गोबर की टोकरियाँ लेकर पहुँच गए, फिर दूध की बाल्टियाँ लेकर आए, तो अब पता चले कि ये साड़ी या चूड़ी पहनकर भी यहाँ पहुँच सकते हैं। इस तरह की टिप्पणी जब यहाँ सीएम सुक्खू की ओर से की गई तो विपक्ष के नेता नाराज हो गए और इन्होंने फिर सदन से वॉकआउट किया और कुछ एक नारेबाजियां भी इनकी ओर से लगाई गई। अगली बात हम करना चाहेंगे सरकारी स्कूलों से संबंधित, क्योंकि शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से आज एक सवाल का जवाब दिया गया है। इसमें ये पूछा गया था विधायक पवन काजल की ओर से कि आखिरकार अभी कितने शिक्षकों के पद खाली चल रहे हैं, तो ब्यौरा यहाँ पर शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से ये दिया गया है कि टीजीटी नॉन मेडिकल के 688, मेडिकल के 380, पीजीटी बायोलॉजी के चौरासी, पीजीटी फिजिक्स के एक सौ चौरासी और जेबीटी के तीन हज़ार नौ सौ बासठ पद रिक्त हैं, जल्दी भर दिया जाएगा। बैच वाइज भर्तियां जिन भी वर्गों में, जिन भी कैडर्स में होनी है, वहां सिलसिला शुरू हो चुका है। प्रमोशन के आधार पर भी पद भरे जा रहे हैं और जल्दी ही कमीशन के आधार पर भी प्रोसेस शुरू होने वाला है। उन्होंने बताया कि टीजीटी नॉन मेडिकल के 306, मेडिकल के एक सौ बहत्तर पदों को पदों पर अभी बैच वाइज भर्ती जारी है, यानी कि एक तरह से आधी भर्ती हो चुकी है, अब कुछ एक पद भरना शेष रह गया है, उसे भी जल्दी पूरा कर लिया जाएगा। और पीजीटी फिजिक्स के तिरपन और बायोलॉजी के 11 पद भरने की प्रक्रिया लोक सेवा आयोग के माध्यम से चल रही है। इसी के अतिरिक्त जेबीटी के 1703 पदों को भरने की प्रक्रिया भी बैच वाइज माध्यम से जारी है और शेष पदों को भरने के लिए सरकार प्रयासरत है, जैसे कि कमीशन के आधार पर भी कुछ एक पद भरे जाने हैं। लेकिन बैच वाइज भर्तियों को लेकर देखिए यहाँ ब्यौरा दे दिया गया है। जेबीटी के ऐसे पद हैं जो कि बैच वाइज आधार पर भरे जा रहे हैं और पीजीटी फिजिक्स के तिरपन और बायोलॉजी के ग्यारह पद लोक सेवा आयोग के माध्यम से अभी भरे जा रहे हैं। प्रक्रिया एक तरह से चल रही है, ऑन प्रोसेस है। इसके अतिरिक्त देख टीजीटी नॉन मेडिकल के सबसे ज़्यादा क्योंकि 306 पद हैं और मेडिकल के एक सौ बहत्तर हैं, यहाँ भी बैच वाइज भर्ती ऑन प्रोसेस है। तो ये पूरा उल्लेख आज उनकी ओर से किया गया क्योंकि ये विधायक पवन काजल की ओर से सवाल लगाया गया था। हालाँकि एक चीज़ और है, आदर्श अटल विद्यालयों को लेकर और जो डे बोर्डिंग स्कूल्स का निर्माण होगा, इस पर भी शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से जवाब दिया गया है। ये सवाल विधायक विनोद कुमार और चंद्रशेखर ने किया था। इनका ये कहना था आखिरकार कितने नए स्कूलों का निर्माण हो रहा है, कहाँ हो रहा है, और डे बोर्डिंग स्कूल्स के तहत भी इन्होंने कुछ एक सवाल अपने रखे थे। तो शिक्षा मंत्री ने इसमें यह स्पष्ट करना चाहा है कि जिन क्षेत्रों में अटल आदर्श विद्यालय अभी बनाए जा रहे हैं वहां पर डे बोर्डिंग स्कूल नहीं बनेंगे।
उन क्षेत्रों को प्राथमिकता दी जाएगी डे बोर्डिंग स्कूल्स के लिए जहां पर स्कूलों का निर्माण अभी तक नहीं हो पाया है। अभी अगर अटल आदर्श विद्यालय की बात करें तो नाचन, धर्मपुर और कुटलैहड़ में निर्माण जारी है और इसमें डेढ़ सौ करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं, ये भी शिक्षा मंत्री ने आज कहा है। हालांकि मुख्यमंत्री ने भी इस पूरे मामले में हस्तक्षेप करते हुए ये कहा कि जहां स्कूलों के निर्माण की आवश्यकता होगी बिल्कुल ये निर्माण किया जाएगा और बजट में भी कोई कमी नहीं आने दी जाएगी। डे बोर्डिंग स्कूल्स को लेकर भी अब नई व्यवस्था यहाँ पर लागू की जाएगी। एक तरह से हाई प्रोफाइल स्कूल्स हमें himachal प्रदेश के जैसे देखने के लिए मिलते हैं, बखूबी सरकारी स्कूल भी उसी तरह से तैयार किए जाएंगे, छात्रों को सभी सुविधाएं वहां पर मिलेगी। और अटल आदर्श विद्यालय को लेकर भी जो ढांचा तैयार किया गया है कुछ इसी तरह का है। देखिए, गग्गल एयरपोर्ट विस्तार को लेकर भी आज ध्यान आकर्षण प्रस्ताव लाया गया था और इस पर भी मुख्यमंत्री ने अपना जवाब रखा है। ये पवन काजल की ओर से ही ध्यान आकर्षण प्रस्ताव लाया गया था। इस पर सीएम सुक्खू ने यह स्पष्ट किया है कि कांगड़ा एयरपोर्ट का विस्तारीकरण बहुत ज़रूरी है और इस निर्माण कार्य में तेज़ी भी लाई जाएगी, क्योंकि himachal प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाना है। अभी आर्थिक स्थिति यहाँ की ठीक नहीं चल रही है, इसमें अगर इम्प्रूवमेंट करनी है और टूरिज्म को बढ़ावा देना है तो यहाँ कांगड़ा एयरपोर्ट का विस्तार करना बेहद ज़रूरी है। हालांकि ज़मीन अधिग्रहण में मुआवजा राशि भी जल्दी सरकार की ओर से तय कर दी जाएगी और बल एयरपोर्ट को लेकर भी सरकार कार्य करेगी, ये मुख्यमंत्री की ओर से आज बात स्पष्ट की गई है। तो क्योंकि जो एयरपोर्ट के विस्तारीकरण को लेकर बात कही जा रही है, वहाँ के स्थानीय लोग भी कह रहे हैं और विशेष तौर से मुआवजे पर हर किसी की नज़र टिकी हुई है कि भूमि अधिग्रहण में आखिरकार कितना मुआवजा दिया जाएगा। रेट अभी तक सरकार की ओर से तय नहीं हो पाए हैं, लेकिन जल्दी फिक्स कर दिए जाएंगे, ये बात यहाँ बार बार सरकार और अन्य मंत्रियों की ओर से भी कही जा रही है। पोंग डैम पर भी ध्यान आकर्षण प्रस्ताव लाया गया था। ये विधायक होशियार सिंह की ओर से ध्यान आकर्षण प्रस्ताव लाया गया था। दरअसल जिसमें इनका कहना था कि पोंग बांध में इको सेंसिटिव जोन घोषित किया जाए। तो मुख्यमंत्री ने इस पर भी जवाब ये दिया है कि राष्ट्रीय उद्यान के तहत 10 किलोमीटर के एरिया तक को आप इको सेंसिटिव जोन घोषित कर सकते हैं, लेकिन पोंग डैम में ऐसा नहीं होगा। काफ़ी कम एरिया को ही इको सेंसिटिव जोन में लिया जाएगा। वो इसलिए क्योंकि पर्यटन गतिविधियां वहां पर ठीक है और स्थानीय हितों को देखते हुए भी ये फैसला लेना ज़रूरी है कि कम ही जोन को इको सेंसिटिव जोन में एक तरह से घोष-, घोषित किया जाए। अब बात तीन नए कानूनों को लेकर करना चाहेंगे, क्योंकि चौथे दिन सरकार की ओर से विधानसभा में तीन नए कानून रखे गए हैं। कौन-कौन से कानून थे आपको बता देते हैं। देखिए, क्योंकि इन, इन पर जो चर्चा होगी या पारित करने के लिए जो दिन रखा गया है वो अगले कल का है, अगले, अगला कल क्योंकि लास्ट डे है इस सेशन का, शनिवार का दिन। तो इसमें एक बिल प्लास्टिक का है जिसमें ये तय हुआ है कि 40 डिग्री तापमान तक ना पिघलने वाले पदार्थों को नॉन बायोडिग्रेडेबल एक्ट में लिया जाएगा। इससे पहले इस एक्ट में सिर्फ प्लास्टिक प्लास्टिक के लिए ही ये प्रावधान रखा गया था। दूसरा बिल वाटर सेस कमीशन को लेकर है। अब इसे वाटर कमीशन बनाने, बनाया जा रहा है। इससे क्योंकि इसका दायरा बढ़ जाएगा। देखिए, सेस के अलावा सभी वाटर बॉडीज, पानी से संबंधित विवाद और रेगुलेशन इस कमीशन के दायरे में अब आ सकेंगे। तो दूसरा ये बिल है। तीसरी बात करना चाहेंगे स्टाम्प एक्ट को लेकर, इसमें भी संशोधन हो रहा है। इसके माध्यम से राज्य सरकार माइनिंग लीज पर स्टाम्प ड्यूटी को बढ़ाने जा रही है। ये मार्केट वैल्यू या रॉयल्टी में से जो भी ज़्यादा हो उसका छः फीसदी होगा। कंपनियों के मर्जर पर भी अब himachal सरकार आठ फीसदी स्टैंप ड्यूटी लेगी। तो ये देखा जा सकता है, तीन बिलों को लेकर आज हम आपके लिए जानकारी लेकर आए थे। अब कोरोना के नए वेरिएंट पर आना चाहेंगे क्योंकि इसे लेकर एडवाइजरी जारी कर दी गई है himachal के ऊना में। जो नया वेरिएंट है ये जे एन वन बताया जा रहा है और इसी के मद्देनज़र रखते हुए एडवाइजरी जारी हुई है। हालाँकि सबसे पहले आपको इसके लक्षण बता देते हैं। इसमें देखिए इन्फ्लूएंजा जैसे लक्षण आपको देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि सांस की बीमारी, खांसी, जुकाम, गले में दर्द, नाक का बहना, सिर और बुखार या फिर कोविड के लक्षण। अगर आपको ऐसा कोई भी सिम्टम महसूस होता है तो तुरंत प्रभाव से यहाँ R T and P C R जाँच करवाने के लिए कहा गया है, ताकि इसमें जो गंभीरता वाली समस्याएँ आपको हो सकती है उससे आप बच सके। स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से सतर्क है और सीएमओ ऊना डॉक्टर संजीव कुमार वर्मा की ओर से ये जानकारी दी गई है। ऊना में एक तरह से एडवाइजरी जारी हो चुकी है, इससे बचने के लिए कहा गया है और सिम्टम्स को लेकर भी अपडेट दे दी गई है। हालाँकि अभी तक पूरे himachal प्रदेश में ऐसा कोई मामला आया नहीं है, लेकिन ये सीएमओ ऊना की ओर से कहा जा रहा है कि ज़रूरी है पहले ही सतर्क रहा जाए बाकी राज्यों में, क्योंकि कुछ एक मामले इसके देखने के लिए मिल रहे हैं, जिसके चलते ऊना में एडवाइजरी जारी हो गई है। हो सकता है कल तक या एक दो दिन में himachal प्रदेश के अन्य जिलों में भी यहाँ एडवाइजरी जारी की जाए। तो फिलहाल के लिए यही अपडेट, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। देखते रहिए divyahimachaltv। धन्यवाद।